हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, मैं हूं नेहा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। यहाँ देख सकते हैं आप क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या बोल रहा है, संपन्नता का विलोम शब्द बताना है कौन सा है। तो फ्रेंड्स बताइए, ए आपत्ति, बी निर्धनता, सी आफत, डी विपत्ति। तो फ्रेंड्स संपत्ता संपन्नता का जो विलोम शब्द है वो ऑप्शन बी हमारा राइट होगा, निर्धनता। संपन्नता मतलब जिसको हर किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, पैसे वगैरह की, सब कुछ है जिसके पास, तो उसका ऑप्शन क्या होगा, विलोम शब्द क्या होगा, निर्धनता। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। निम्न में से कौन सा अज्ञानी का पर्याय नहीं है? मतलब अज्ञानी जो शब्द है इसका पर्यायवाची क्या नहीं है? अज्ञ, भिज्ञ, मूर्ख, अनभिज्ञ। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जो अज्ञ है ये किसका, अज्ञानी का पर्यायवाची है। मूर्ख, अनभिज्ञ, पागल, मूढ़, ये सब किसे कहा जाता है, अज्ञानी को। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी राइट होगा। ये क्या है, इसका पर्यायवाची नहीं है, भिज्ञ। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस व्याकरणात्मक कोटि का है, तो हमें इसका बताना है। ठीक है, तो जैसा बताना है हमें इस वर्ड को। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इसमें ऑप्शन हमारा ए राइट होना चाहिए, विशेषण। विशेषण क्या डेफिनेशन देता है, ये कहता है जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता का पता चलता है उसे विशेषण कहते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे जो जैसा शब्द है अगर वाक्य से हटा दिया जाए, जैसा काम वैसा दाम में अगर जैसा हटा दिया जाए तो क्या बनेगा, काम वैसा दाम। मतलब इस शब्द के हटते ही सब खत्म हो जा रहा है, तो इससे क्या विशेषता पता चल रही है, जैसा वर्ड से, तो ये कैसा है हमारा विशेषण कोटि का है। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। निम्न में से कौन सा लुटेरा शब्द में प्रयुक्त प्रयुक्त प्रत्यय है? तो आपको पता है प्रत्यय वो होते हैं जो पीछे लगाए जाते हैं। लुटेरा, लूट प्लस एरा, तो क्या दिख रहा है आपको ऑप्शन ए राइट दिख रहा है ना, ए और डी में कंफ्यूज नहीं होना, एरा और ईरा में नहीं है, लुट ईरा नहीं है, वो लुट एरा, तो ऑप्शन ए राइट होगा हमारा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। निम्न में से कौन सा निसंकोच शब्द में प्रयुक्त संस्कृत उपसर्ग है? ध्यान से देखिए, संस्कृत उपसर्ग बताना है हमें। ठीक है, तो ऑप्शन ए निस, बी निस, सी नी और डी नी। तो क्या होगा यहाँ पर हमारा निसंकोच में जो प्रयुक्त उपसर्ग है वो हमारा नी होगा, तो ऑप्शन हमारा डी राइट होगा। ये हमारा कैसा है, संस्कृत उपसर्ग है। ठीक है, चलिए बात करते हैं सिक्स की। निम्न में से कौन सा पीछे चलने वाला शब्द समूह हेतु एक शब्द है? तो फ्रेंड्स पीछे चलने वाले को क्या कहा जाता है, देखिए ए अनुगत, बी पिछ लघु, सी पिछल, डी आगत। तो फ्रेंड्स पीछे चलने वाला जो है उसे अनुगत कहा जाता है, अनुगत अर्थात पीछे चलने वाला। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा राइट होगा हमारा, ए होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। ये बोला है निम्न में से कौन सा अधिव्याधि शब्द का युग्म अर्थ है? तो मैं आपको बता दूं जो अधिव्याधि ये जो शब्द है इसका जो युग्म अर्थ है वो होता है मानसिक कष्ट। तो ऑप्शन हमारा आपको पता ही चल गया कौन सा है, ऑप्शन ए राइट है यहाँ पर। ठीक है, मानसिक कष्ट है तो मानसिक कष्ट ही होगा, पागलपन या फिर और कुछ मूर्ख वगैरह मत कर देना। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। निम्न में से कौन सा काटना का तत्सम है? काटना का हमें तत्सम बताना है, पढ़े हुए होंगे तत्सम तो आपको पता होगा काटने का क्या होता है, कर्तन। तो आप देखिए कहाँ पे है, option A B C D, क्या है, सी राइट है, कर्तन, काटना कर्तन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं।
रुपए डैश हैं तो रिक्त स्थान है तो एक शब्द चुनना है यहाँ पर। रुपए क्या करते हैं फ्रेंड्स? बोलते हैं, बजते हैं, खनकते हैं या आवाज़ करते हैं? पता चल गया होगा आपको, रुपए खनकते हैं। तो ऑप्शन हमारा सी राइट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। कट जाना मुहावरे का अर्थ होता है, क्या होता है? शर्मिंदा होना, टुकड़ों में बांटना, विभाजित करना या आंखें चुराना। तो फ्रेंड्स लगा लिया होगा आधों से ज्यादा ने, तो क्या टुकड़ों में बांटना या फिर विभाजित करना, ये दोनों नहीं है। इसका ऑप्शन हमारा डी राइट होगा, आंखें चुराना। कट जाना मुहावरा पूछा है ये, इसका क्या अर्थ होगा? तो आप एक चीज देखिए, कहती नहीं है वो तो मतलब मुझसे कटा कटा सा रहता है, मतलब मुझसे बात भी नहीं करता है ढंग से, मतलब आंखें चुराता है, मतलब बात ना करना मतलब बचना, तो आंखें चुराना ही तो होगा। तो ऑप्शन क्या होगा हमारा टेन का? डी राइट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए जैसे वाले मुहावरे होते हैं देखने में ईजी लगते हैं पर यही आप लोगों को घुमा देते हैं। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। वन वह मनस्य का विलोम शब्द होगा, इसका विलोम शब्द बताना है क्या होगा, जल्दी कमेंट कीजिए। ए बी सी डी क्या होगा? विमनस्य होगा, सोमनस्य होगा, सुमनस्य होगा या अवमनस्य होगा? तो फ्रेंड्स मैं बता दूं इसका ऑप्शन बी राइट होगा, सौमनस्य है। पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है तो पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए विलोम शब्द। ऑप्शन क्वेश्चन ट्वेल्व देखते हैं। जस दूल्हा तस बनी बारात, कहावत का अर्थ है, इस कहावत का अर्थ बताना क्या है? अपनी योग्यता से अधिक बातें करना, नहीं ये तो नहीं होगा बिल्कुल भी। नेक्स्ट देखते हैं, जैसे खुद वैसे साथी, जी हाँ ये होगा। जस दूल्हा तस बनी बारात, मतलब वो बराता हो रखा है, बारात है लेकिन वो तो मतलब क्या कह रहा है, मतलब जैसे खुद वैसे साथी, मतलब जैसे आप हो आपके साथ के आपको लोग मिल गए तो जैसे आप मतलब जैसे दूल्हा तस, जैसे दूल्हा मिला वैसे ही बन गए बारात, मतलब जैसे खुद वैसे साथी। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा ट्वेल्व का बी राइट होगा। ठीक है, सी भी नहीं होगा, किसी की चाल को अच्छी तरह जानना ये भी नहीं होगा, अच्छे बुरे को एक समझना नहीं, इसका ऑप्शन बी राइट होगा, जैसे खुद वैसे साथी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं क्या कह रहा है ये। गद्यांश दिया है, इसमें वैकल्पिक उत्तरों का सही उत्तर का चयन करना है। चलिए तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, क्वेश्चन रीड करेंगे। क्या बोल रहा है, उपयुक्त गद्यांश का सही शीर्षक क्या है? भीड़ में फंसे लोग, भीड़ की शक्ल, भीड़ में कवि, भीड़ का इस्तेमाल। तो फ्रेंड्स ये जो गद्यांश है आपको वहाँ टाइम मिलेगा अच्छे से पढ़ के देखिएगा, पर मैं आपको बता देती हूँ इसका आंसर कहाँ पर है। इसका आंसर यहाँ पर है, देखिए अपनी शक्ल का यह कवि, यह परिचय कवि के लिए है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं उपयुक्त गद्यांश का सही शीर्षक क्या होगा, भीड़ में कवि। यहाँ भीड़ की बात कर दी है और यहाँ पे ये साफ साफ कह रहा है कि जो परिचय ये कवि के लिए दिया गया है। तो ऑप्शन हमारा थर्टीन का क्या होगा, सी राइट होगा, भीड़ में कवि। उपयुक्त गद्यांश का सही शीर्षक है भीड़ में कवि। ठीक है, चलिए आपके पास तो काफी टाइम होता है वहाँ रीड करने के लिए, मेरे पास तो नहीं है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भीड़ से मुक्ति का उपाय क्या होगा? भीड़ में खो जाना, भीड़ का इस्तेमाल करना, भीड़ से दूर रहना, भीड़ में अपनी शक्ल देखना। तो आइए फ्रेंड्स इसमें देखते हैं भीड़ से मुक्ति का उपाय। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आइए देखिए।
एक सेकंड देखते हैं। देखिए तो आइए इसे पीछे से देखते हैं, यहाँ पर कहीं दिख रहा है भीड़ या शक्ल शब्द, तो इसे देख लेते हैं। यहाँ तो मुझे भी नहीं दिख रहा है। देखिए यहाँ दिख गया ये शब्द, कहाँ है? ये रहा। जो अपनी शक्ल भीड़ के पर्दे पर नहीं देख सकते हैं, मतलब इस संसार के ही नहीं रह गए हैं और हमारे चारों तरफ जीवन नहीं बल्कि भीड़ है, जो अपनी शक्ल इस भीड़ के पर्दे पर नहीं देख सकते। अगर किसी को यह शक्ल दिखाई देने लगे तो उसे मालूम होगा। तो फ्रेंड्स हमें मिल गया इसका ऑप्शन हमारा क्या राइट होगा? भीड़ से मुक्ति का क्या उपाय है? भीड़ में अपनी शक्ल देखना। तो हमारा ऑप्शन हमारे यहाँ पर डी राइट है, ठीक है। ना तो यहाँ पर भीड़ में खो जाना होगा, भीड़ का इस्तेमाल करना भी नहीं होगा, भीड़ से दूर रहना भी नहीं होगा। क्या होगा? भीड़ में अपनी शक्ल देखना। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। भीड़ किन के लिए रुकावट है? ए मोटर में चलने वालों के लिए, बी दौड़ने वालों के लिए, सी पैदल चलने वालों के लिए, डी बस में चलने वालों के लिए। तो देखते हैं भीड़ किन के लिए रुकावट है। हम सब लोग एक भीड़ से गुजर रहे हैं जो सवेरे अपने घर से निकलकर दफ्तर वापस घर जाकर अपना दिन सार्थक करते हैं। उन्हें भीड़ सिर्फ बस में साक्षात्कार होता है। जो मोटर से चलते हैं उनके लिए भीड़ एक अवरोध है। तो फ्रेंड्स हमें आंसर यहाँ पे मिल गया है, क्या है? देखिए इसका आंसर होगा हमारा मोटर में चलने वालों के लिए रुकावट है, मतलब अवरोध है, रुकावट है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। भीड़ का इस्तेमाल किसके विरुद्ध किया जाता है? विरोधियों के विरुद्ध, भीड़ में फंसे लोगों के विरुद्ध, सरकार के विरुद्ध या फिर जनता के विरुद्ध। तो चलिए देखते हैं किसके विरुद्ध किया जाता है। वहां तक तो पढ़ लिया था, उससे आगे देख लेते हैं। कहाँ तक पढ़ लिया था हमने? मोटर से चलते हैं उनके लिए एक अवरोध है जिसे वो लोग सशक्त फुर्तीली सवारी गाड़ी से पार कर जाते हैं। जो पैदल चलते हैं वे खुद भीड़ हैं, लेकिन ये तीनों वास्तव में ना तो भीड़ से कुछ समय के लिए निपट कर बाकी समय मुक्त हैं। अलग अलग रास्तों के कारण भीड़ के अंदर काम कम या ज़्यादा फंसे हुए हैं। ये बिल्कुल एक ही तरह के और हर समय पूरी भीड़ में फंस चुके हैं। सिर्फ फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये नहीं जानते और ना ही ये बिल्कुल जानते हैं जिसके पास सत्ता है वह राज्य हो या संगठित उद्योग की, वह भीड़ में इस्तेमाल भीड़ में फंसे व्यक्ति के विरुद्ध करता है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ हमें आंसर भी मिल गया है। कहाँ कर रहा है? भीड़ में फंसे व्यक्ति के विरुद्ध। तो हमें पता चला है भीड़ का इस्तेमाल कहाँ हो रहा है? भीड़ में फंसे लोगों के विरुद्ध किया जा रहा है। तो ऑप्शन सिक्सटीन का क्या होगा? बी राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं क्या क्या रहा है। भीड़ का इस्तेमाल कौन करता है? सरकार, पूंजीपति, सत्ताधारी या नेता। देखिए सत्ता का कहीं आया था अभी, कहाँ आया था सत्ता? यहाँ पे आया था, यहाँ पे था। भीड़ में फंस चुके, फर्क सिर्फ इतना है कि ये नहीं जानते कि बिल्कुल नहीं जानते कि जिनके पास सत्ता है। देखिए तो हमें इसका भी आंसर पता चल गया है। तो ऑप्शन क्या होगा हमारा? भीड़ का इस्तेमाल कौन करता है? सत्ताधारी करते हैं, ना सरकार, ना पूंजीपति, ना नेता। ऑप्शन सी, जिसके पास सत्ता है वो ही, ठीक है। चलिए क्वेश्चन एटीन है, ये पूछ रहा है उड्डयन का संधि विच्छेद बताना है, क्या होगा फ्रेंड्स? तो इसका ऑप्शन हमारा क्या होगा? उड्डयन का उत प्लस डयन। तो ऑप्शन कौन सा होगा हमारा? ऑप्शन हमारा ए राइट होगा यहाँ पर, ठीक है। क्या होगा? ए, उत प्लस डयन। कौन सी संधि है यहाँ पर फ्रेंड्स? यहाँ पे ये हमारी व्यंजन संधि है। आपको तो पता ही होगा, जब ता या दा के बाद डा या ढा हो तो आप देख रहे हैं ता के बाद डा आ रहा है, ठीक है, डा या ढा हो तो क्या होता है, ता के स्थान पर क्या हो जाता है, आधा डा लग जाता है। तो आप देख रहे हैं डा तो है ये, इसमें क्या है, ये ला, ये बन गया उड़यन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा ऑप्शन हमारा फ़र्स्ट राइट होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की। यहाँ ये बोल रहा है कि इसे भाई अरेंज करना है, वाक्यों को क्रमानुसार व्यवस्थित कर उचित विकल्प चुनना है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए ये चेक करते हैं फ़र्स्ट और सिक्स को मिलाकर। यहाँ क्वेश्चन दिया कुल मिलाकर आत्मरक्षा। चलिए फ़र्स्ट ऑप्शन चेक करते हैं, कुल मिलाकर आत्मरक्षा छात्राओं को आत्मरक्षा के लिए बिल्कुल गलत बैठ रहा है। सेकंड देखते हैं, कुल मिलाकर आत्मरक्षा रहा बातों से नहीं, यही निष्कर्ष सामने आता है कि छात्राओं के आत्मरक्षा के लिए सुरक्षा के तरीकों में तरीकों में के मामले गलत है। ये सी देखते हैं, कुल मिलाकर आत्मरक्षा के मामलों में महिला आयोग की रपट तथा पुलिस अधिकारियों की बातों से यही निष्कर्ष सामने आता है कि छात्राओं को आत्मरक्षा के लिए सुरक्षा के तरीकों में निपुण किया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स आंसर आ गया आपके सामने, ऑप्शन क्या है, सी राइट होगा, ठीक है, क्रमानुसार करना है। जब चेचक के समानांतर एक और बीमारी थी गौश, ठीक है, तो इसका चेक करते हैं क्या होगा। जब चेचक के समानांतर मिलाकर देखते हैं ऑप्शन फर्स्ट, जब चेचक के समानांतर पहला देखते हैं, एक और बीमारी थी गौशीलता, इसका शिकार हो जाता है और उसके, ये गलत बैठ रहा है फिर भी आगे लगा के देख लेते हैं, और उसके आम धारणा ये गलत है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जब चेचक के समानांतर एक और बीमारी थी गौशीलता, प्राय यह रोग गाय के थनों में होता है। चलिए आगे देखते हैं, आम धारणा यह भी थी कि बीमार गाय का दूध पीने वाला इसका शिकार हो जाता है और उसके हाथों में छोटे छोटे घाव व फुंसियाँ हो जाती हैं। तो ऑप्शन आपको बी यहाँ पर दिख गया है, क्या राइट है फ्रेंड्स यहाँ पर, ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए आगे चेक करते हैं क्या कह रहा है, देश में संतुलित क्षेत्रीय विकास क्या कह रहा है, चलिए चेक करते हैं। देश में संतुलित क्षेत्रीय विकास की प्रगति का सबसे महत्वपूर्ण कारण आ, कारण फिर देखते हैं सरकारी क्षेत्र के उपक्रमों के जरिए योजनागत और योजनोत्तर साधनों द्वारा केंद्र सरकार द्वारा आ, फिर से रीड करके देखते हैं, वह है पहले दिया है, देश में संतुलित क्षेत्रीय विकास की प्रगति का सबसे महत्वपूर्ण कारण सरकारी क्षेत्र के उपक्रमों के जरिए केंद्र सरकार द्वारा उन उद्यमों में योजनागत और योजनोत्तर संसाधनों द्वारा सीधे निवेश किया जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हमें बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुई और सारे ठीक लिंक हो गए हैं। तो ये जो है इसका आंसर हमारा ए राइट होगा। चलिए एक और चेक कर लेते हैं। देश में संतुलित क्षेत्रीय विकास केंद्र सरकार द्वारा उन उद्यमों में सरकारी क्षेत्र के उपक्रमों के जरिए, देखिए ये लिंक नहीं कर रहा है तो ऑप्शन हमारा फर्स्ट बिल्कुल राइट है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की, राज्य को विभिन्न योजनाओं के लिए क्या करना है, विभिन्न योजनाओं के लिए पहले लगा के देखते हैं उनका उद्देश्य, विभिन्न योजनाओं के लिए उनका उद्देश्य जो संसाधन दिए जाते हैं देश के विभिन्न भागों का नहीं लिंक कर रहा है। सेकंड देखते हैं, राज्यों को विभिन्न योजनाओं के लिए, योजनाओं के आयोग के माध्यम से जो संसाधन दिए जाते हैं उनका उद्देश्य देश के विभिन्न भागों का संतुलित क्षेत्रीय विकास करना है। तो फ्रेंड्स इसका 22 का ऑप्शन हमारा बी राइट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए ये हमने बिल्कुल क्रमानुगत मतलब क्रम से लगा दिए हैं। ठीक है, प्रैक्टिस कीजिएगा, हो जाएगा, वहाँ पे भी बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा आपका। यहाँ तो थोड़ा सा देखना पड़ता है स्क्रीन मेरे को थोड़ा सा स्क्रॉल करके इसको तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, निम्न में से महाप्राण व्यंजन है। तो फ्रेंड्स आप बताएंगे महाप्राण व्यंजन कौन सा है? बताइए, प ज घ व, कौन सा है महाप्राण व्यंजन? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से अधिक हवा निकलती है वो हमारे कैसे होते हैं? महाप्राण व्यंजन होते हैं। या फिर मतलब प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन महाप्राण होता है, जैसे कि खा, घा, छा, झा, ठा, ढा। तो आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर? ऑप्शन सी देखिए, घा दिख रहा है ना, तो महाप्राण व्यंजन क्या है? घ। ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो गया। यहाँ पर बात करते ट्वेंटी फोर की, पढ़ रहा था, इसमें कौन सी क्रिया है? तो फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं, इसका हमारा ऑप्शन ए राइट होगा, संयुक्त क्रिया है इसमें। क्यों है संयुक्त क्रिया? आपको पता ही है, जब कोई क्रिया दो क्रियाओं के संयोग से निर्मित हो तो उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं। ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर पढ़ रहा था, तो क्या हो रहा है, दो क्रिया संयुक्त हो रही है ना, पढ़ भी और रहा था भी, तो कौन सी है ये हमारी संयुक्त क्रिया। ठीक है फ्रेंड्स, ना तो ये सामान्य है, ना ये पूर्वकालिक है और ना ही असामान्य क्रिया है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की, पितृ अनुमति का सही संधि पद है। तो क्या होगा? पितरानुमति, पितृनुमति, पितृनुमति या पितरानुमति। तो फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं ट्वेंटी फाइव इसका हमारा ऑप्शन पितृनुमति यानी कि ऑप्शन सी राइट होने वाला है, ये राइट होगा। और यहाँ कौन सी संधि है? ये यण संधि है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए कि कह रहा है, पर्यायवाची शब्दों के लिए सही विकल्प चुनना है। पर्यायवाची शब्दों के लिए सही विकल्प क्या है देखते हैं। दूध के लिए सही विकल्प क्या होगा? तो फ्रेंड्स स्तन्य होगा, बी खीर होगा, सी पेय होगा, डी नवनीत होगा। तो फ्रेंड्स आपको बता दूं मैं, इसका ऑप्शन हमारा ए राइट होगा, दूध का होगा स्तन्य। ठीक है, पर्यायवाची। इसके अलावा कुछ और है जैसे कि पेय, क्षीर, अमृत, स्तन्य तो मैंने आपको बता ही दिया। ये जो पेय है, पेय, ये पेय है, ये पानी वाला है और दूध वाला ये होता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की। प्रेक्षा, तो मैं आपको बता दूं प्रेक्षा इसका पर्यायवाची होता है दृष्टि। तो आप देखिए ऑप्शन हमारा डी यहाँ पर राइट होगा, दृष्टि। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए और भी कुछ बता देते हैं उसके। तो ये होता है नेत्र, नयन, लोचन, द्रग, आंख, ये सब किसके पर्यायवाची है? प्रेक्षा के। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की। विरासत, विरासत का ऑप्शन क्या होगा? दे, प्रदेय, दाय, धाय। तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन हमारा सी राइट होगा, दाय। विरासत दाय है इसका पर्यायवाची, न्यास भी इसका पर्यायवाची होता है और धरोहर भी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की। ये बोला है आच्छित का उचित विच्छेद निम्न में से कौन सा होगा? तो फ्रेंड आच्छित का होगा अ प्लस छदित। तो देखिए कौन सा दिख रहा है आपको ऑप्शन हमारा कौन सा ट्वेंटी नाइन का सी राइट होगा। और यहाँ पे कौन सी संधि है हमारी? व्यंजन संधि है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की।
शक्ति हो, शक्ति को शक्ति कहना किस प्रकार के उच्चारण दोष का उदाहरण है? स्वरलोम, स्वर भक्ति, स्वरागम, स्वरभंग। तो फ्रेंड्स आप इसका कमेंट बॉक्स में आंसर आप करके बताएंगे मुझे, ठीक है। तो ये थर्टी वाला जो क्वेश्चन है ये आपके लिए, और प्लीज़ करिएगा जरूर कमेंट, बहुत बच्चों के आते नहीं है, देखकर थोड़ा अच्छा सा नहीं लगता, ठीक है, तो कीजिएगा। हाँ, ये जो लास्ट क्वेश्चन था, देव जो महान है, यह किस समास का उदाहरण है? फ्रेंड्स तो आप लोगों ने लगभग लगभग कुछ बच्चों के ही गलत आए हैं, बाकी सबने बिल्कुल सही किया है। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है, कर्मधारय, ठीक है फ्रेंड्स, कर्मधारय इसका बिल्कुल ठीक है। और आपको तो पता ही है डेफिनेशन क्या देता है कर्मधारय, वो कहता है जिस समास में प्रथम पद विशेष्य तथा दूसरा पद विशेष, पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य होता है, है ना, तो वहाँ क्या होता है, हमारा कर्मधारय समास होता है। जैसे कि इसमें महान तो क्या है, विशेषण है, और जो देव है वो क्या है, विशेष्य है, है ना फ्रेंड्स। तो यहाँ हमारा कौन सा है, कर्मधारय समास है, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू, बाय।